हाय फ्रेंड्स, हाय स्टूडेंट, आप सभी का हमारे इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि मैं आप सभी को अपने पिछले वीडियो में कुछ ऐसे ही स्कूल के सिचुएशन के बारे में मैं आप सभी को मैं बताया था कि गवर्नमेंट के द्वारा कुछ ऐसी अनाउंस हुई थी जिससे स्टूडेंट बहुत ही ज़्यादा उत्साह और खुशी उनके मन में झलक रही थी। तो वैसे ही मैं आज इस टॉपिक पे बात करने वाला हूँ कि किस तरीके से स्टूडेंट की भावनाएँ और उनके उत्साह को किस तरीके से वो अपने अंदर की जो खुशी है उसको कैसे वो दूसरों के सामने व्यक्त कर रहे हैं। तो उसी चीज़ को मैं आज इस सेशन में बता रहा हूँ कि आज जो अनाउंस हुआ था उसमें आज चार तारीख का डेट दिया था स्कूल ओपनिंग का। तो आप सभी जानता हूँ कि आप मेरा थंबनेल से देख के आप ज़रूर आपको पता लग गया होगा कि मैं आज किस टॉपिक पे इस वीडियो में बताने वाला हूँ। जैसे मैं बता रहा हूँ कि इस सिचुएशन में टू ईयर से जो स्कूल और कॉलेज बंद थे उसी में कुछ ऑनलाइन के माध्यम से सारी चीज़ों को सिखाया जा रहा था, बताया जा रहा था, सारे वर्क को कंप्लीट कराया जा रहा था। उसी के दौरान बच्चे के अंदर किसी किसी के बच्चे के अंदर बहुत उत्साह रहता था कि हमारा वर्क, हमारी स्टडी और हमारी पढ़ाई घर से ही बहुत अच्छी हो रही है। लेकिन वहीं पे कुछ स्टूडेंट के माइंड में ये भी बैठ गया था कि यार ऑनलाइन एजुकेशन बहुत ही सिस्टम ख़राब है और इससे हमें कुछ नुकसान भी हो रहे हैं। लेकिन बट उस नुकसान में क्या हमारा नुकसान हो रहा है उनको ये समझता नहीं था। लेकिन जब धीरे धीरे ऐसे रूटिंग बाय रूटिंग दिन प्रतिदिन ये सारी चीज़ें उनके सामने आने लगी, तरह तरह की समस्याएं आने लगी। कभी ऑनलाइन सिस्टम में नेटवर्क इशू हो जाता था तो लेक्चर पूरी तरीके से अटेंड नहीं कर पाते थे। कभी ऐसी टॉपिक पे ही आ, कोई ऐसा लेक्चर चलता था जहाँ पे उनका नेटवर्क इशू हो जाता था, जिसके कारण वीडियो पॉज हो जाता था और स्टूडेंट वहाँ पे अपना माइंड कंसंट्रेट जहाँ करके सीखते थे वहाँ पे अपना पूरा दम तोड़ देते थे। उन्हें सीखने की इच्छाएँ रहती थी लेकिन वो उस चीज़ को पा नहीं पाते थे। सपोज उनके अंदर तरह तरह की कठिनाइयाँ, दिक्कतें आने लगती थी। कभी-कभी उनके आने वाले अगले नेक्स्ट लेक्चर में ऐसी लेसन सिखाया जाने वाला था, तो इस तरीके से जब उनको लगता था कि आज हमें टीचर, अ, कुछ ऐसी टॉपिक सिखाने वाले हैं जो हमें अटेंड करना बहुत ही इम्पोर्टेंट है, तो इस टाइम पे कभी-कभी होता था कि हमारे जो सेशन चल रहा है उस सेशन के माध्यम से आगे कौन से टाइम पे हमारा नेटवर्क इशू हो जाएगा या हमारे फ़ोन का जो रिचार्ज है वो ख़त्म हो जाएगा, ये अपने आप को पता नहीं होता था किस कंडीशन में हम तरह तरह के लेक्चर को अटेंड करते थे। लेकिन आज मैं उसी चीज़ को बता रहा हूँ कि गवर्नमेंट के द्वारा ऐसी नीति और ऐसी अनाउंसेस किया गया जो कि आज इस प्रेजेंट टाइम में स्टूडेंट को पूरा उस चीज़ को पूरी तरीके से फुल टाइम यूज करने के लिए एक अच्छी लाइन मिल गई है। वो लाइन क्या है कि जब गवर्नमेंट ने अनाउंस कर दिया कि फोर अक्टूबर से पूरे स्कूल और कॉलेज को ओपन कर दिया जाएगा, तो उसी के बीच में आज मैं बता दूं कि स्कूल और कॉलेज अपने सिस्टमेटिक तरीके से, पूरी तरीके से, पूरी sefty के साथ में स्कूल और कॉलेज को अटेंड किया जा रहा है और सारे अपने कार्य को व्यवस्थित ढंग से कराया जा रहा है, जो कि स्टूडेंट भी आ रहे हैं sefty तरीके से और टीचर्स भी आ रहे हैं। उन्हें जो भी गाइडलाइन दिया गया था, गवर्नमेंट के rule फॉलो करने के लिए बताया गया था, उन सारे rule रेगुलेशन के साथ चलते हुए आज दो तीन दिन का ये टाइम निकल गया और देखते देखते इतनी अच्छी तरीके से, इतनी व्यवस्थित तरीके से पूरे rule और कानून को फॉलो कर रहे हैं ताकि अभी तक कुछ दो तीन दिन के अंदर में कुछ सिचुएशन पता नहीं चल रहा है। क्योंकि बोलते हैं कि जब हम एक सिस्टमेटिक तरीके से कोई भी काम करते हैं तो हमें कहीं वहाँ पे दिक्कत नहीं आती है। तो इस सिस्टमेटिक तरीके में, इस सिस्टमेटिक rule में जो भी अगर हमें एक लाइन मिली है, उस लाइन को हम फॉलो करते चले जाएंगे तो हमें किसी प्रकार का दिक्कत नहीं आने वाला है। तो मैं इसी से रिलेटेड बता रहा हूँ कि आज बच्चों के मन में इतनी उत्साह उत्पन्न हुई है जो कि उन्हें तरह तरह की समस्याएँ आती थी, उस समस्याओं से आज वो बाहर निकल गए हैं और सारे स्टूडेंट आकर अपने अपने विद्यालय और कॉलेजेस में, स्कूल और कॉलेज में आकर अपनी शिक्षा की जानकारी, ज्ञान का भंडार, ज्ञान का मंदिर में आके वो अपना जो भी उन्हें अनकंफर्टेबल लगता था, आज उसको पूरी तरीके से ग्रहण करने में सक्षम है। और खुद अपनी sefty, स्टूडेंट खुद अपने आप को किस तरीके से सुरक्षित रखें, इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए इस ज्ञान के मंदिर में जो भी उन्हें आवश्यकता पड़ रही है उन सारी चीज़ों को ग्रहण कर रहे हैं। तो मैं इस सेशन में ज़्यादा नहीं बताऊंगा, नहीं बोलूँगा, क्योंकि इस सेशन में ही बस मैं इतना ही बताने वाला था कि जो दो तीन दिन का हमारे स्कूल में हमारे गवर्नमेंट को द्वारा जो अनाउंस किया गया डेट था, उस डेट के डेट को देखते हुए मैं आप सभी को बस एक ही चीज़ बताना चाहता था कि जो कि लोगों को नज़रिया था, लोगों का एक वे था कि अगर हमारे स्कूल और कॉलेजेस ओपन होते हैं तो कुछ उसमें डिफरेंट दिखाई देता है या नहीं, पहले के जैसे जो बताया गया rule है, रेगुलेशन है, उसको लोग फॉलो कर रहे हैं कि नहीं, उतना ही चीज़ बताने जा बताने वाला था। और उसी चीज़ को मैं बता रहा हूँ कि हर एक जगह, हर एक फील्ड में इन सारे rule रेगुलेशन को अच्छी तरीके से सजेस्ट किया जा रहा है और उसे लोग फॉलो भी कर रहे हैं और आज अपने जो मंजिल थी उस मंजिल को भी पाने में लोग सक्षम हैं। तो मैं आशा करता हूँ कि ऐसे ही अगर सभी लोग साथ दें तो हमारा जो ये सिस्टम है, जो अनाउंस है, इसे कभी अभी बंद होने की चांस न दें। ऐसे rule और रेगुलेशन को फॉलो करें और आगे भी चल के ये हमारा रेगुलर तरीके से कार्य चलते रहे और इस कार्य को गवर्नमेंट का कार्य में गवर्नमेंट का साथ दें और इसको फॉलो करते हुए आगे बढ़ें, तभी सबका जो भी एक उद्देश्य है, लक्ष्य है, उस उद्देश्य और लक्ष्य को पाने में सक्षम हो पाएंगे। तो thank you, thank you very much. आप सभी सबका सपोर्ट दें, गवर्नमेंट का सपोर्ट दें, सारे rule और नियम का फॉलो करें ताकि किसी को इस अनाउंस से प्रॉब्लम न हो, लोगों की नज़रिया अच्छी हो, लोग अच्छी तरीके से आपके साथ बिहेव करें और आप इस rule रेगुलेशन को फॉलो करें। Thank you, thank you so much.